तो जितने लोग तक ये वीडियो पहुंचे ना क्रिपय आप पूरी देख लीजेगा नमस्ते हमारा नाम है मुकंत मिसरा हम मुंबई के ICST कालेज के इंजिनेरिंग के दूसरे साल में हैं यहाँ पर पन्वेल में एजब पेइंगेस्ट रहते हैं और मतलब यह हमारे चिंदेगी का फर्स्ट वीडियो है मतलब 19 बार री टिक दे चुके हैं तरहां कॉन्फिटेंस ला रहे थे हैं इसे हम यूपी से हैं यूपी के जौनपूर जिले में हमारा गाव है और हमारे पिता-जी मनोहरलाल मिस्रा हमारे गाव की पैटसाला के हैड मास्टर मतलब गाव के सब सब पढ़े लिखे आदमी अब हमारे पिता-जी ना हमें भी खुदकी तरह ऐसा पढ़ा लिखाना बनाना चाहते थे हैं इस को सिर्क मसीन बनाने के लिए M.I.T, E.I.T, Bitset, Remain, J.A.D.1 से सब देना पड़ता है अब छोटा बच्चा था गलती से बोल दिया अब उसी गलती की सजा हम रोजा ही काट रहे हैं उसके बाद हमारे पिता जी हमको रोज सुबह के थे उठ जाओ हमारे मेकानिकल इंजिनर हमे माना भी नहीं कर सकते थे कि पिता जी हमको इंजिनरिंग नहीं करना है पिता जी की इज़त चले जाते थे हमको क्रिकेट बहुत अच्छा लगता था कही और ज़्यादा अच्छा ना लगने लगे इसलिए छोड़ दी उसके बाद हमारे पिता जी हम से कहे कि बैटा अगर जिन्दगे में तरकी करने है तो यह गाउ के दूस्तों के साथ घूम Wallace फिरना यह बंद कर दो तो हम बजपन के दूस्तों के साथ घूम न फिरना भी बंद कर दे हैं हम को याद है हम 10.000 बढ़ाओं बहुत ही जोर से पार किये थे मतलब पूरे जिले में सापवाय आयते हम और इनाम के तौर पर हमें पिता जी ये सामसंग का फोन दे दिये हमसे कहें कि बटा जब मेंकनिकल इंजिनेर बनओगे तब पस्क्रीन वाला जिलाएंगे अब जब साला मेकानिकल इंजिनेर बनेंगे अब इनसे थोड़ी न मांगेंगे फोन हम बरबाद ना हो इसलिए नहीं देते हैं और हमको इस चीज से दिक्कत भी नहीं थी अब हमारी गाओ की पाट साला में एक ही कंपूटर है उसमें हम पढ़ाई के बहाने अब्याकॉंट बनाई थे जिसको हम इस्तमाल ही नहीं किये अब साला हमारे पिता जी का अना बहुत इच्छा था कि हम बंबाई के बड़े इंजिनेर अंकालीज में पड़े हैं तो हमको यहां पट से भीज़ दिये तो हम भी खुद के खिलाब यहां आ गए मां बहन खेट हमारी पाट साला दोस्त जिनको अलबीदा भी नहीं बूल सके उन सब को छोड़के यहां आ गए भी अगया वागया बहुत खुब्सूरत हैं जब घुमे नहीं है लेकिन सुना बहुत हैं और हम जैसे जो भाहर के लोग आते हैं ना उनको श्रंव बंबाई सेमें चीज लगता हैं लेकिन यहां के पता चलए यह दोनों दुनिया यह लगे हैं अब जब हम आईड़िसेंस सब मतलब पागल हो गए थे हमारे बैच में एक 80 स्टूडेंट से हम अकेले ही UP से हैं हमारे पिता जी हमको सब सिखाएं लेकिन दोस्त बनाना नहीं सिखाएं लोगों से बात करना नहीं सिखाएं तो हम अकेली थे और यहां के बच्चे भी न बहुत ही अलग मतलब कैसे बहु सब्सक्राइब कोगल पे जैकेट पे केटीम पे ऐसा कॉलेज आते हैं और मतलब कुछ रड़किया है जो इसा स्कुर्ट में मतलब हमको इस चीज से दिक्कत नहीं है बिल्कुल दिक्कत नहीं है बस हम पहले बार देखिए थोड़ा गड़ बड़ा गए थे और कुछी स्टु तो इतना तेज बूलते हैं ना कि समझना छोड़िये सुनने में भी बड़ी दिक्कत होती है मतलब हम इनकी तरह कूल नहीं थे हम ना सिगरट पीते ना दारू पीते ना नसे करते ना कोई गल्फ्रेंड के चक्कर में थे और हमारे कपड़े हमारे कपड़े भाया मतलब एक एक फॉर्मल सर्ट एक फॉर्मल पैंट हाथ में पापा की गड़ी यह चस्मा निच्चे सैंडल और इस तरी भी हम खुद ही करते थे और बाल अभी बड़ाए अभी बड़ाए बाल वरना पूरा मिलिटरी कट रखे थे वह बाजवाला चिंटू है ना हमको मतलब बाल इसे कि हम बंक नहीं करेंगे असाइमेंट्स टाइम पर देंगे जो भी है इसे करेंगे अभी दो तिन महीने पहले का बात है हमारा सेंटू का एक्जाम सपास में आ रहा था तो धीरे धीरे सब हमारे साथ ऐसा ही हाई वाई बोलने लगे हमारे साथ बात करने लगे हमारे मत मतलब टैंटीन गुमाएं हमको प्लेग्राउंड गुमाएं हमको मॉल गुमाएं हमको चीज फ्रैंकी सेंड्वीश मतलब बहुत नाम याद नहीं आरे लेकिन बहुत बहुत कुछ खिलाएं और हम उनको जितने भी पढ़ाएं उसके नोट्स देते फिर उनको लाइबरेरी मे कि हम पागल हो गयते हैं मतलब भूत ही खुशते हम मतलब हमारे जिंदवी काना यह बेस्ट पिरियट कह सकते हैं अभी हमारा ना यह वाच्मन है ना जो नीचे उनका यही फोन पर हम वीडियो बना रहे हैं तो उनका एंड्रोइट फोन है और उनको चलाने नहीं आता है तो हम उनपे हमको दे देटेए फोन तो उनके प्पे खल के हम समको फ्रेंट भी बना लिए हुआ थो हमारा ना धूपर से हो गया हम धम्-धम सबको पिपर दिखा है तो तो क्या हुआ ना कि यह को ना कि वज़े से जो बाकी का पेपर था वो आंसल हो गया तो उसके बाद जैशा करोना हुआ लोकड़ाउन हुआ लोकड़ाउन हुआ तो सब अपने घर में तो हमको सला सब का टेक्स लाना बंध नहीं पिसे का कॉलinea अगर हम सामने सब बहु होगा को जए ब farmer और इसका उठाते नहीं कौर नहीं करता हम सुचे कि हम ऐसा का कर दिये कुछ गलब बोल दिये का किसी को अभी तो हम सुचे कि सलाहम कूल बनने के लिए ना फेस्बुक पर मिम्स सबको सेयर करते तो सबका रियाक्शन तो आएगा लेकिन उधर भी कोई किसी का रियाक्शन नहीं आया मतलब हम बहुत खोशिस कर रहे बात करने का हम मतलब अभी एक अकेला इंसान घर में पड़ेगा भी कितना हम ना गेम खेल सकते थे ना पिच्चर देख सकते थे ना किसी से मतलब घूमने के लिए बाहर जा सकते थे हम हम बहुत सोने लगे थे हम बहुत चिड़चिड़े हो गए थे बीच में ही रोते थे बीज में गुस्टा होते थे हम डादा सोने लगे थे मतलब हम हमारा काबु यह खुछ जहट गया था हम मतलब अभी देखिया ना हम जो जिए जीज जिंदगे में नहीं कहें वह पहली बार कर रहे हैं पहली बार वीडियो बना रहे हम अभी को को चुछिस कि ही हम को ठीक नहीं लग रहा हैं मतलब ठोड़े गुस्टा हो रहे है हम बहुत अकेला महसूस कर रहे हैं तो हमारे पिता जी हम से कहेगी बेटा ये जिन्दगी का मोड है ये सब के साथ होता है हमरे साथ हो तुमारे दादा जी के साथ हो ये आएगा और चलाज आएगा हमारे पिता जी समझने की कोशिस ही नहीं कि हम का कहना चाहा रहेते अब हम ना anxiety ओर depression ये सब में बिसभास नहीं नहीं रख़ देते हैं पर सालर जब वो इंसान को होता है वो चीज तब अहीं समझा आता कि बहीं आइसा ऐसा मांसिक भीमारी करें कुछ तो होता है अब हमारे ना मांसिक हमारे का दो ही मतलब है एक तो भूदबादा और दूसरी मतलब यह पागल हो गए है तब परसो का यह बात है हम उसी उम्मेद में पोन लिए तेखी हम देखने की फेस्बूक में हमको गलती से किसी का मैसेज आया रहेगा तो हम खोले तो देखे कि सबने स्टोरी शेयर किये थे और उसमें लिखा था है उसमें लिखा था कि कि अब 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 का वोले और कितना गेर ऊगे तुम लोग एक बात करो हमारा पॉन उटाओ हमसे हम तरस रहे थे कि हमारी सुना मत लेकिन हमसे बात तो करो हमको तो जानो कि हमको का हो रहा है साला एक फेमस इंसान अगर सुसाइड कर ले तो सब को इस चीज़ का फरक पड़ता है लेकिन आपको पता है क्या साला हर एक घंटे में एक इस्टुडेंट भारत में आत्मात्ते करते हैं लेकिन तब किसी को फरक ने पड़ते हैं क्योंकि वह फेमस तोड़ी ना है कि यह फरक छोड़ी है यह ना यह सूसल मीडिया को चलाने के लिए यह लोगों को कंटेंट मिल गया और यह तो कंटेंट है ना यह इंसान की जिन्दक से भी बहुत ही प्यारा है अभी दो-तिन हफ्ते और गये ना किसी को कुछ फरक नहीं पड़ेगा का इंसाइट और का डिपरेशन शालाव बहुत धर्द ही बहुत अलग होता है जब धर्द बाटने के लिए कोई नहीं होता अब हम यही कहना चाहते कि अगर यह सोचल मीडिया की दुनिया से निकले और आजो बाजू देखे कि लोग रुके हैं आपसे बात करने के लिए तरज रहे अकेले तो उनसे बात कीजिए उनको ऐसा मूह मत थेरिए अगर यह बोलते वक्त हम किसी का दिल दुखाये रहेंगे तो मात कर दीजेगा हमारा उद्देश नहीं था हमको सुनने के लिए आपका बहुत सारा सुक्रिया धन्यवाद